मैं जगमती सांगवान, भीम अवार्डी अंतर्राष्ट्रीय वॉलीबॉल खिलाड़ी और जनवादी महिला समिति की राष्ट्रीय उपाध्यक्ष। आज इस मौके पे जब हमारी खिलाड़ी लड़कियाँ जो हैं उनके साथ होने वाले यौन शोषण की घटनाओं के खिलाफ अपनी आवाज़ उठाने के लिए सामने आ रही हैं, इस मौके पे ये कहना चाहती हूँ कि खुद हरियाणा के अंदर हम पिछले पंद्रह दिन से इस बात के लिए संघर्षरत हैं कि जिस मंत्री ने हमारी जो होनहार खिलाड़ी के साथ यौन हिंसा की, उसको कैबिनेट से हटाया जाना चाहिए, उसके खिलाफ एफआईआर दर्ज हो चुकी है, उसको गिरफ्तार किया जाना चाहिए। लेकिन आलम यह है कि पूरे हरियाणा राज्य की तमाम एजेंसी जो हैं उस मंत्री को बचाने पे लगी हुई हैं। खुद मुख्यमंत्री बेशर्मी के साथ ये कहता है कि किसी लड़की ने अनर्गल आरोप लगाए हैं। अब आज जो जंतर मंतर पे जो नज़ारा देखने को मिला है, हमारे यहाँ की वो लड़कियाँ जिन्होंने पूरी दुनिया में हमारा झंडा फहराया है, उसमें साक्षी मलिक है, उसमें vineshphogat है, वो सब डंके की चोट ये कह रही है जंतर मंतर पे कि आ, हमारे साथ बदसलूकी होती है, लड़कियों का यौन शोषण होता है यहाँ पे, और करने वाले खुद वहाँ के फेडरेशन के अध्यक्ष हैं, मेंबर पार्लियामेंट हैं। ये बीजेपी के जो संस्कृति की और चाल चरित्र की बात करते हैं, सारे इनके लोग हैं वो जो हैं। तो ये जो घटनाएँ सामने आ रही हैं ये अति दुखद हैं और इसके खिलाफ पहले से भी जनवादी महिला समिति, सामाजिक संगठन और पंचायतें वो लड़ाई के मैदान में हैं और हमने 22 तारीख को इकट्ठा होके चंडीगढ़ पहुंचने का भी आह्वान किया है सरकार को घेरने के लिए। इसलिए हम इस मौके पे अपील करना चाहते हैं कि हमारी तमाम जनता को अपनी इन बेटियों के आ, की आवाज़ के साथ आवाज़ मिलानी चाहिए और जब तक इनको न्याय नहीं मिले अपना जो विद्रोह का झंडा जो है वो बुलंद रखना चाहिए।